राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। भगवान से प्रार्थना करता हूं आप सभी लोग सदैव सुखी व संपन्न होंगे। VP cowlover चैनल की तरफ से आप सभी अन्नदाताओं के चरणों में नमस्कार। मेरे प्यारे साथियों, आज का जो वीडियो मैं लेकर आया हुआ हूं प्रत्येक अन्नदाता के लिए बहुत ही आवश्यक है, तो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा वीडियो को देखने की कोशिश करें। साथियों, जब हम अपने लिए भैंस खरीदने के लिए मार्केट में जाते हैं या किसी ग्रामीण क्षेत्र पर जाते हैं या किसी डेयरी पर जाते हैं, तो हमें भैंस खरीदने से पहले, किसी को नोटों की गड्डी देने से पहले कौन-कौन सी सावधानियां रखनी हैं उसके विषय में चलिए बताते हैं। सबसे पहली और आवश्यक बात, आपको जो भी भैंस खरीदनी है, बच्चा दे चुकी हो, वो भैंस हमें खरीदनी है। जो भैंस बच्चा देने वाली है, हम ऐसा प्रयास करेंगे कि वो भैंस हम न खरीदें। फिर हमें देखना है उसका दूध कैसे देखना है। ये नहीं कि हम उसके पास चले गए, बोल दिया, किसान हुआ या कोई व्यापारी हुआ, उससे बोल दिया मैंने कि भैया दूध निकाल के दिखा दो, वो तो दूध निकाल के दिखा देगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन नहीं, हमें स्वयं अपने हाथों से दूध निकालना है और कम से कम तीन टाइम दूध निकालना है। जब हम दूध निकालने के लिए जाते हैं तो हमें सबसे पहले नंबर पर गौर करना है, जब उसके चारों थनों में दूध आ आ जाता है बच्चा लगाने के बाद में, तो वो चारों थन बराबर हो रहे हैं या छोटे बड़े हैं, सबसे पहली बात। दूसरी बात देखते हैं, दूध निकालते टाइम पर जब दूध नसों से अडर के अंदर आता है तो हमारा जो अडर का लेवल होता है वो कितना बराबर हो रहा है, कितना तनाव आ रहा है। कभी-कभी क्या होता है, भैंस का एक अडर पूरी तरीक़ा से तनाव में आ जाता है, एक अडर में हल्का सा ढीलापन रहता है, वह भैंस हमें नहीं खरीदनी है। और भी मोस्ट इम्पोर्टेंट बात बता दें कि जब आप थन की धार फोड़ेंगे, सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है कि धार फोड़ेंगे तो उस थन को पकड़ कर देखिए ऊपर से नीचे तक, उस थन के अंदर कहीं पर कोई गांठ तो नहीं हो रही है। यदि कोई गांठ हो रही है तो हम भैंस नहीं खरीदेंगे। और भी आवश्यक बात ये देखनी है कि भैंस हमारी कितनी मुलायम दूध निकलवा रही है।
धार अधिक टाइट तो नहीं है, उसकी धार पतली सुई जैसी तो नहीं निकल रही है। ये हमें सावधानियाँ दूध निकालने के टाइम पर देखनी है। जब दूध निकाल लें उसके बाद में दूध को हमें नापना है, सुबह को भी दूध को नापना है, शाम को दूध निकालने जाएंगे तब भी हम दूध लीटर से नापेंगे कितने लीटर हो रहा। तीसरी बार अगली सुबह को जब हम दूध अपने हाथ से निकालेंगे और उसे नापेंगे तो हम कंफर्म हो जाएंगे कि हमारी भैंस जो हम ले रहे हैं उसके पास 10 लीटर, 12 लीटर या 18 लीटर या 16 लीटर कितना दूध है। ये सावधानी हमें करनी है भैंस खरीदने से पहले दूध से रिलेटेड। अब आते हैं और भी कुछ सावधानियां। उसके दांतों को अच्छी तरीक़ा से देखना है कि वह भैंस कितने दांत की है, उसके दांत अधिक चमकदार तो नहीं हो रहे हैं, दांत घिस तो नहीं गए हैं, ये दांत घिस गए हैं, चमकदार हो रहे हैं, एकदम चम चिकने हैं, तो समझ लीजिए भैंस की उम्र अधिक है। और लैक्टेशन हमें ज्ञात करना है कौन सा लैक्टेशन है, दूसरा लैक्टेशन है या तीसरा लैक्टेशन है या चौथा लैक्टेशन है। वैसे बेस्ट जो लैक्टेशन होता है वो दूसरा और तीसरा। इसके बाद में सात लैक्टेशन तक बराबर दूध देती हैं, उसके बाद दूध डाउन हो जाता है। ये तो हो गई कुछ दांतों से संबंधित जानकारी। अगली जानकारी पर चलते हैं। उस भैंस के सींग, सींग के ऊपर रिंग बनी होती है, रिंकल, वह कितनी रिंग हैं, दो रिंग हैं, तीन हैं, चार हैं या दस रिंग हैं, उनको काउंट करना है। उनसे हम अंदाज़ लगा सकते हैं हमारी जो भैंस खरीद रही हैं उसकी उम्र कितनी है। भैंस की त्वचा एकदम चमकती हुई होनी चाहिए, आंखों में चमक होनी चाहिए, फिर हम खरीदेंगे। जब हम दूध निकालते हैं उस टाइम हमें तीन बार दूध निकालने में ये भी अंदाज़ा हो जाता है कि हम जो भैंस ले रहे हैं वास्तव में वह भैंस कितनी लात चलाती है, ये भी अंदाज़ा लग जाएगा। ये तो सावधानियां हमें बरतनी है। मेले से यदि आप कोई भैंस लेने जाते हैं, व्यापारी के लेने जाते हैं, तो भैंस आप देख आइए मेले में, वहाँ लीजिए नहीं, बयाना भले दे आएँ, कुछ रुपए दे आएँ और बोलें कि हम आपके घर पर आकर के देखेंगे, हम सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये महंगी ले लेंगे, लेकिन भैंस का दूध आपके घर पर निकालेंगे, उसके बाद में लेंगे। मेला में कितनी भी खतरनाक भैंस चली जाए वो मारेगी नहीं बिल्कुल, और जब घर पर होगी तो उसकी जो क्वालिटी होती है मारने वाली वो हमारे सामने आ जाएगी। तो ये रही कुछ भैंसों की खरीदने से पहले की सावधानियाँ। आप जब भी अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं भैंसों के ऊपर तो अच्छी तरीक़ा से छानबीन करके ही भैंस खरीदिएगा, क्योंकि आज के संसार में 99% ठग और बेईमान लोग बैठे हुए हैं। हर अगला सामने वाले व्यक्ति को मूर्ख बनाने के लिए बैठा है।
तो जब भी आप जाते आँखें, कान और अपना दिमाग खोल कर ही भैंस खरीदने के लिए जाएं, अन्यथा आप लुट सकते हैं। ये रही भैंस खरीदने से पहले की सावधानियां। और यदि इन केस ऑफ फ्यूचर आपके पशुओं को किसी भी प्रकार की कोई समस्या होती है, कोई बीमारी परेशानी होती है, तो हमारा ये नंबर स्क्रीन पर चल रहा है। इस नंबर पर आप हमें 24 घंटा व्हाट्सएप कर सकते हैं और अपने पशुओं की समस्या बता सकते हैं। हम आपके पशुओं की समस्या समझकर उनके अनुसार एक नया वीडियो बनाकर प्रोवाइड कराएंगे, जिससे आपके पशुओं की समस्या का समाधान होगा। और फिर मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय राम जी की।